गाइस, स्वागत है आपका अपने YouTube channel study with Aman Cool में। आज हम सैम्पल क्वेश्चन पेपर देखेंगे सोशल साइंस का, class 10 के बच्चों का। तो ये जो पेपर है पूरा आपका, जो मैंने पेपर पैटर्न वाली Video में सब कुछ समझा दिया था उसी पैटर्न पे है बेस्ड। इसके आज हम एम सी क्यू क्वेश्चंस देखेंगे। सबसे पहले सेक्शन ए के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। तो अगर कोई भी क्वेश्चन में मैं गलत, अगर गलत बोल दूँ तो उसके लिए ऑफेंड मत होइए, बिकॉज मेरी SST ज़्यादा अच्छी नहीं है, ठीक ठाक है। तो सबसे पहले हम फर्स्ट क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है। First, Asian and African country की मतलब कॉलोनाइजेशन में किसने हेल्प करी थी, क्या चीज़ थी जो हेल्प करी? तो कॉलोनाइजेशन में हेल्प ऐसा ही होगा ना, जब एशियन के लोग अफ्रीकन के लोग अफ्रीकन कंट्रीज़ में जाएंगे तभी तो कॉलोनाइज़ कर पाएंगे। अब जाने के लिए क्या क्या चाहिए उन्हें? अच्छी अच्छी शिप्स चाहिए, इम्प्रूवमेंट मतलब ट्रांसपोर्ट में इम्प्रूवमेंट चाहिए, इन्वेस्टमेंट चाहिए, टेक्नोलॉजी चाहिए, तभी तो जा पाएंगे ना। तो इसमें आपका सी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। एंड आपको इसका पूरा डिस्क्रिप्शन भी लिखा हुआ है क्यों करेक्ट है, वो आप इसे पढ़ सकते हैं, बिकॉज इतना टाइम नहीं है कि मैं आपको लाइन बाय लाइन पढ़ के बताऊं। नेक्स्ट, बाल गंगाधर तिलक ने कौन सा न्यूज़पेपर स्टार्ट करा था? तो वो केसरी न्यूज़पेपर उन्होंने स्टार्ट करा था। आप क्वेश्चंस को ध्यान से पढ़ भी सकते हैं Video को स्टॉप करके। ये पिक्चर किस पेंटर ने बनाई है? तो ये पिक्चर राजा रवि वर्मा ने बनाई है, जो कि बहुत अच्छे पेंटर थे यूरोपियन एंड इंडियन एलिमेंट्स के लिए। नेक्स्ट, क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लिखिए, यानी ये पहला इंसिडेंट ये हुआ, देन फिर ये हुआ, फिर ये हुआ, फिर ये हुआ, यानी इसके बाद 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 जो जाता है उसे क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर कहते हैं। तो इन्हें आपको क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लगाना है। तो सबसे पहले क्या था, जॉन गुटनबर्ग ने प्रिंटिंग प्रेस को इन्वेंट करा था। देन मार्टिन लूथर ने प्रोटेस्टेंट रिफॉर्मेशन की बिगनिंग स्टार्ट करी थी। देन मैनाकियो ने री इंटरप्रेट करा था बाइबल का मैसेज और प्रिंट कल्चर अपनी मतलब किसके कंडीशन में बना, फिर फ्रेंच रिवॉल्यूशन की कंडीशन पे। आप इसे पढ़ भी सकते हैं। फिफ्थ क्वेश्चन है, आपको क्रॉप बतानी है जो कि फूड और फूडर दोनों में यूज़ हो, जिसका टेम्परेचर 21 डिग्री से 27 डिग्री में हो, खरीफ क्रॉप हो, एलुवियल सॉइल में ग्रो हो और बहुत ज़्यादा मतलब मॉडर्न इनपुट्स यूज़ हो और इंक्रीज मतलब प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा जहाँ पे यूज़ होता है। तो आपको पता है आपने क्रॉप का, मेज़ का, हर एक मतलब हर एक क्रॉप का आपने सारा ऐसे ऐसे डिस्क्रिप्शन याद करा, तो वो किससे मैच कर रहा है, ये मेज़ से मैच कर रहा है, क्योंकि जो मेज़ ही ऐसी क्रॉप है जो फूड और फूडर दोनों है। नेक्स्ट है question number 6, which of the following. तो क्वेश्चन आपको दे रखा है इनमें से कौन सा करेक्ट नहीं है फॉरेस्ट के लिए। तो रिजर्व फॉरेस्ट कौन कौन से है जिसमें हाफ ऑफ द फॉरेस्ट आते हैं, तो यस। प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट क्या होते हैं जिसमें रिजर्वेशन होती है वन थर्ड फॉरेस्ट की, तो यस ये भी सही है। अनक्लास फॉरेस्ट क्या होते हैं जो गवर्नमेंट और प्राइवेट इंडिविजुअल दोनों के अंडर आते हैं, तो ये तीनों ही सही है। परमानेंट फॉरेस्ट वो होते हैं जो रिजर्व और अनक्लास फॉरेस्ट होते हैं, तो नहीं, ये स्टेटमेंट गलत है। परमानेंट फॉरेस्ट वो होते हैं जो रिजर्व फॉरेस्ट होते हैं और जो प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट, दोनों को दोनों को मिला के हम परमानेंट फॉरेस्ट कहते हैं। यहाँ पे आप आंसर भी देख सकते हैं, डी ऑप्शन आपका करेक्ट है। रिन्यूएबल रिसोर्सेज जो होते हैं जो हम मतलब रिन्यू कर सकते हैं, वापस आप बना सकते हैं, तो forest and wild life. Non renewable वो होते हैं जिन्हें हम वापस नहीं ला सकते या फिर उनकी सप्लाई लिमिटेड होती है, तो मिनरल्स एंड फॉसिल फ्यूल हो जाएँगे। नेशनल रिसोर्सेज वो होते हैं जो पूरी कंट्री के लिए होते हैं, तो वो रोड्स, कैनल्स, रेलवे, ये सब नेशनल रिसोर्स है। और इंटरनेशनल रिसोर्स वो होते हैं जो कि ओशन बॉडी है, पूरा हमारा इंटरनेशनल रिसोर्स जो पूरी हर कंट्री यूज़ कर सकती है। तो इसमें जो ए ऑप्शन है वो करेक्ट है मैचिंग में। फिर है आपका क्वेश्चन यहाँ पे, यहाँ पे पावर शेयरिंग अरेंजमेंट बेल्जियम का दे रखा है। बेल्जियम में इक्वल नंबर ऑफ मेंबर्स थे डच और फ्रेंच कम्युनिटी के सेंट्रल गवर्नमेंट में, तो यस ये तो सही है। सेपरेट गवर्नमेंट थी ब्रूजल के लिए और इक्वल रिप्रेजेंटेशन था कम्युनिटीज़ में, तो यस ब्रूजल के लिए अलग सेपरेट गवर्नमेंट थी और इक्वल रिप्रेजेंटेशन भी कम्युनिटी का था। स्टेट गवर्नमेंट जो थी सब ऑर्डिनेट थी सेंट्रल गवर्नमेंट की, तो ऐसा नहीं था, स्टेट गवर्नमेंट सबऑर्डिनेट नहीं थी, यानी उस पर डिपेंड नहीं थी, वो अपने कार्य करती थी और वो अपने कार्य। तो इसमें आपका इनकरेक्ट निकालना था, तो सी ही आपका इनकरेक्ट है। फोर्थ है कम्युनिटी गवर्नमेंट जो इलेक्ट होती थी किसी एक लैंग्वेज के लिए, तो यस ये करेक्ट है। Which of the following subject come under legislation of centre and state in India, तो इनमें से कौन सा है जो सेंटर और स्टेट दोनों में आता है? तो फॉरेस्ट स्टेट में आता है, बैंकिंग भी स्टेट में आता है और अपने मतलब स्टेट में भी आता है, बट दोनों ही चीज़ जो है वो एजुकेशन में आती है, यानी एजुकेशन हमारा कॉन्करेंट लिस्ट में आता है। फिर है इनमें से ट्रू है कौन सा फेमिनिस्ट मूवमेंट के अकॉर्डिंग, तो फेमिनिस्ट मूवमेंट क्या होता है, जो कि ऐसा मूवमेंट जो कि इम्प्रूव करे पॉलिटिकल और लीगल स्टैंडिंग वुमेन की। तो इसमें क्या है, a group which is favour whiching more power to working women and rural and urban level, यानी एक ऐसा ग्रुप जो कि वुमेन्स को रूरल और अर्बन लेवल पे पावर दिलाए, या फिर एक मूवमेंट जो कि बिलीव करे, यानी ये विश्वास दिलाए कि फीमेल को अर्बन एरियाज यानी सिर्फ शहरों में राइट्स मिल रहे हैं, या फिर एक रेडिकल वुमेन मूवमेंट जो कि एम करे कि सब इक्वल हों पर्सनल में, मतलब अपनी फैमिली में भी और पर्सनली भी अगर ट्रीट करा जाए तो इक्वल। तो यस रेडी हमारा जो फेमिनिस्ट मूवमेंट है वो यही हमें सिखाता है। फिर यहाँ पे आप टिक कर देंगे। नेक्स्ट है which of among the following pair is correctly match, तो इनमें से कौन सा करेक्टली मैच है? तो भारतीय जनता पार्टी एक नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस है, तो इसमें आपका ए ऑप्शन जो है वो करेक्ट है। बाकी कांग्रेस पार्टी लेफ्ट फ्रंट नहीं है, ये गलत है और ये भी गलत है।
डेमोक्रेसी अनकाउंटेबल होती है, रिस्पॉन्सिव होती है, अकाउंटेबल होती है, नॉट अनकाउंटेबल। लेजिटिमेट गवर्नमेंट होती है तो यस, क्योंकि डेमोक्रेसी में रेगुलर और फ्री और फेयर इलेक्शन होते हैं, यस ये भी सही है। और डिसीजन मेकिंग होती है वो नॉर्म्स और प्रोड्यूसर्स पे होती है, तो यस पूरा हमारा असर्शन भी ट्रू है, रीज़न भी ट्रू है। आप इसमें ए ऑप्शन पे टिक कर सकते हैं, क्योंकि एक डेमोक्रेसी को हम अकाउंटेबल और रिस्पॉन्सिव कह सकते हैं क्योंकि इसमें बहुत सारे रीजन्स हैं। Which one of the following region was protected and forested by Sri Lankan? तो कौन सा प्रोटेक्ट करा था उन्होंने? क्रिश्चियनिटी नहीं थी उनमें, हिंदूज में नहीं प्रोटेक्ट करा था, इस्लाम को नहीं करा था, उन्होंने बुद्धिज़्म को प्रोटेक्ट कर लिया था और जो श्रीलंकन तमिल और इंडियन तमिल थे उन्हें हटा दिया था। नेक्स्ट है यहाँ पे इनमें से आपको बताना है, इस डाटा को रीड करिए और ऐसे बच्चे बताइए जहाँ पे जो एलिमेंट्री एजुकेशन ज़्यादा लेते हैं। तो आप देखिए एलिमेंट्री एजुकेशन यानी एजुकेशन आता है हमारा लिटरेसी, यानी पढ़ाई वाला जो होता है वो लिटरेसी रूल और रेट होता है। अगर आपने इसकी डेफिनेशन नहीं पढ़ी तो आप इसे नोट्स में डेफिनेशन इसकी पढ़िए। तो लिटरेसी रेट हमारा एजुकेशन से रिलेटेड होता है। अब हरियाणा, बिहार, हरियाणा, केरला दोनों या केरला किसमें हरियाणा सबसे ज़्यादा है? हरियाणा में बयासी है, केरला में थर्टी नाइन्टी फोर है और बिहार में सिक्सटी टू है। तो आपको बताना है तीनों में से कौन सा ज़्यादा है। ऑफकोर्स केरला ज़्यादा है तो हमारा केरला आ जाएगा आंसर, क्योंकि क्योंकि जो केरला है हमारा नाइन्टी फोर परसेंट चिल्ड्रन है और हरियाणा और बिहार में एटी टू और सिक्सटी टू है। अब यहाँ पे बताना है आपको, आपको अप्रिशिएट ऑप्शन सेलेक्ट करना है। How much percentage of girls are not attending school. तो टोटल जो है रूरल पॉपुलेशन है वो हमें दे रखी है मेल और फीमेल की। मेल इतने अटेंड कर रहे हैं और फीमेल इतनी अटेंड कर रही है। इसको इससे माइनस करेंगे तो अठारह आएगा। अठारह परसेंट जो फीमेल है वो नहीं कर रही अटेंड, तो इसमें आपका डी ऑप्शन अठारह करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है question, find out, find odd out of the following options. इसमें ऑड बताना है तो tourist guide, barber, tailor, potter, ये सारी क्या है, सर्विस है। Teacher, doctor, vegetable vendor, lawyer, ये सारी भी सर्विस है। पोस्टमैन यानी एक काम है। सोल्जर, पुलिस कांस्टेबल, ये सारे एक काम है, यानी जो नौकरी आप करते हैं। Indian railways, jet airways, Doordarshan, metro, but ये तीनों क्या है, इंडियन रेलवे, जेट एयरवेज, ये सारे मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट यानी एक जगह से दूसरे जाने में आपको हेल्प करते हैं। तो ऑड वन क्या होगा, डी ऑप्शन में हो गया। अब यहाँ पे बताना है fill in the blanks, sector और क्राइटेरिया यूज्ड। प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी में क्या होता है, ये एक इकोनॉमिक एक्टिविटी है और ऑर्गेनाइज और ऑर्गेनाइज एम्प्लॉयमेंट एक्टिविटीज़ हैं कि कैसा मतलब एम्प्लॉयमेंट आप कर रहे हैं, अच्छा कर रहे हैं, ऑर्गेनाइज कर रहे हैं या अनऑर्गेनाइज कर रहे हैं।
अब रोहन ने ना लोन लिया पाँच लाख का, नेक्स्ट क्वेश्चन एटीन है, बैंक से एक घर खरीदने के लिए जो कि बारह परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट है उसने खरीदा। He has to submit paper of new house, उसे नए घर की और सैलरी रिकॉर्ड उसे अपना सबमिट करना पड़ रहा है। इस प्रोसेस को क्या कहते हैं, जब किसी को हम सबमिट करते हैं, अगर हम लोन लेते हैं, बोरो करते हैं मनी और कुछ थापी रखते हैं कि कुछ सबमिट करने के लिए, मतलब कुछ रखते हैं, जस्ट लाइक आपने घर लेना है तो आप घर के कागजात देते हैं कि जब तक मैं लोन ना चुका दूँ तब तक आप मुझे कागजात दे देंगे, तो हम उसे कोलेटरल कहते हैं। तो बी ऑप्शन आपका रहेगा, एक प्रॉपर्टी या other type of physical wealth जो कि बोरो करते हैं होम में और लाइफ स्टॉक में, उसे हम कोलेटरल कहते हैं। इनमें से कौन सा इंटरनेशनल एजेंसी है जो कि फ्री ट्रेड और वर्क पे, म्यूचुअल ट्रेड पे जो कि कंट्रीज़ में उसे फॉलो करता है, तो वो डब्ल्यू टी ओ होता है। नेक्स्ट है identify the correct statement about globalisation. Globalisation पे आपको करेक्ट स्टेटमेंट बतानी है। Removal of barriers by the government, यानी गवर्नमेंट्स जो बाधाएँ होती हैं वो रोकता है, तो यस ग्लोबलाइजेशन तभी बढ़ेगा, तो फर्स्ट तो सही है। Foreign companies are allowed to set up factories, तो हाँ फॉरेन कंट्रीज़ जो है उन्हें अलाउड करा जाता है कि आप हमारे देश में आइए और फैक्ट्रीज लगाइए, तो यस ये भी करेक्ट है। Has enable all companies to increase the investment, company को अलाउ करता है कि अपनी इन्वेस्टमेंट इंक्रीज़ करो, तो ऐसा तो कुछ नहीं करता। Has lessen foreign investment and foreign trade, तो उसे कम करता है, तो ये भी नहीं होगा। फर्स्ट और सेकंड करेक्ट है, यानी ए ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। फिर है section B, very short answer based questions. पहला क्वेश्चन है, आपको दो फैक्टर बताने हैं जो कि ग्रेट डिप्रेशन अमेरिका में रिस्पॉन्सिबल हो 1929 में, तो ये आपने चैप्टर थर्ड में the making of global world में पढ़ा होगा। जो एग्रीकल्चर, सबसे पहले हम इनके पांच रीज़न लिख रहे हैं, आपको दो बोले हैं बट हम पांच लिखेंगे यहाँ पे, जिससे आपको इन पांचों में से कोई दो तो याद ही रहे। एग्रीकल्चर ओवर प्रोडक्शन जो होती है, यानी एग्रीकल्चर का इतना ज़्यादा उन्होंने ओवर प्रोडक्शन कर दी थी जो कि एक वॉर से एक खतरा बन गया था उन्हीं के लिए, और जिससे जो एग्रीकल्चर प्राइसेस थे वो लो हो गए थे, आलू के प्राइस लो हो गए थे, आपने पढ़ा होगा। अब प्राइस जो है स्लम्प हो गए, गिर गए, जो एग्रीकल्चर, जो लोग एग्रीकल्चर पे डिपेंड थे वो सब ख़त्म हो गए, डिक्लाइन हो गए। Farmers try to expand production and bring a larger volume of produce to market but it is push down prices. यानी सभी फार्मर ने क्या सोचा, हम ज़्यादा प्रोडक्शन करेंगे तो ज़्यादा बिकेगा, यानी ज़्यादा पैसे आएंगे, पर जो प्राइस है वही लो हो गए क्योंकि प्रोडक्शन ही ज़्यादा था, हर कोई सस्ता देने लगा था। मिड नाइन्टी में जो कुछ बहुत सारी कंट्रीज़ थी, यूएस से उन्होंने लोन भी लिया था और वो extremely easy to raise loan in the US when the going was good. Next, but in the first of nineteen twenty eight, nineteen twenty eight के स्टार्टिंग में क्या हुआ था, ये हाँ मतलब कंट्री तो थी वो यूएस पे क्रूशली डिपेंड थी and US loan faced an acute crisis, और यूएस भी धीरे धीरे एक मतलब उसे भी क्राइसिस होने लगे।
अब यूएस को वापस देना था उन्हें लोन, तो पूरे world, rest of the world in different ways. Europe it led to failure of smaller major banks and collapse of currency such as British pound sterling. और कोई अदर रिलेवेंट पॉइंट भी आप लिख सकते थे। नेक्स्ट है, आपको कुछ प्रोविज़न करने हैं, मतलब कुछ प्रोविजंस बताने हैं जिससे constitute India into a secular country, यानी इंडिया जो है वो किसी भी धर्म को नहीं मानता, किसी भी धर्म को नहीं मानने वाले कंट्री को हम सेकुलर कंट्री कहते हैं। तो हम आपको प्रोविज़न बताने कि ऐसा क्यों है, तो क्योंकि इंडिया के पास कोई ऑफिशियल रिलीजन नहीं है, कोई ऑफिशियल धर्म नहीं है कॉन्स्टिट्यूशन को। Our constitution does not give a special status, यानी हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने कोई भी स्पेशल स्टेटस नहीं दे रखा है कि हिंदी ही ऑफिशियल लैंग्वेज है या कोई सेपरेट रिलीजन या हिंदू ही सबसे अच्छा रिलीजन है, ऐसा कुछ नहीं बोला। कॉन्स्टिट्यूशन ने हर इंडिविजुअल यानी हर एक व्यक्ति को फ्रीडम दी है कि वो कोई सा भी धर्म अपना सकता है, कोई सा भी धर्म फॉलो कर सकता है, कोई सी भी लैंग्वेज बोल सकता है। और कॉन्स्टिट्यूशन ने मतलब ये पाबंद लगा दिया है कि हम किसी को धर्म के आधार पर भे-, भेदभाव नहीं कर सकते। यानी अगर ऐसा कोई आपके पास हिंदू लड़का खड़ा है और यहाँ पे मुस्लिम लड़का खड़ा है, तो हिंदू लड़का ये नहीं बोल सकता तू मुस्लिम है अब मैं तुझे डिस्क्रिमिनेट करूँगा, तुझे मेरा काम बात मानना पड़ेगा। तो ये बिल्कुल भी पाबंद है, अगर ये किसी ने करा तो वो जेल जाएगा। यानी सेकुलरिज्म जो एक आइडिया होता है, यानी ये एक आइडिया जो कि हमारी कंट्री को फाउंडेट करता है और सेम टाइम में कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो किसी भी रिलीजन के मैटर पे अगर कोई भी लोग लड़ते हैं तो कॉन्स्टिट्यूशन इंश्योर करता है कि दोनों में इक्वालिटी हो। और कोई अदर रिलेवेंट पॉइंट भी आप लिख सकते थे। फिर एक question, suggest any two ways to conserve energy resources in India, and अथवा का भी क्वेश्चन दे रखा है, बट पहले हम ये वाला कर लेते हैं। तो कोई दो वेज बताने हैं जिससे हम एनर्जी कंजर्व कर सकते हैं, एनर्जी रिसोर्स कंजर्व कर सकते हैं इंडिया में। तो एनर्जी कंजर्वेशन को हम क्या कर सकते हैं, रेन्यूएबल एनर्जी रिसोर्सेज को इंक्रीज़ कर सकते हैं। The people should be made aware of fact that energy should be conserve and use, यानी लोगों को पता बता देना चाहिए कि एनर्जी को उन्हें बहुत कम यूज़ करना है, दे शुड बी यूज़, उन्हें रेन्यूएबल एनर्जी रिसोर्सेज ही यूज़ करने हैं, बाकी नहीं। हम अडॉप्ट करते हैं, आ, कर सकते हैं judicious use of our limited energy resource, यानी हम कानून बना सकते हैं और एक सस्टेनेबल यूज़ ऑफ, यानी बहुत कम ही यूज़ करें हम नॉन रिन्यूएबल एनर्जी का, यानी जो जल्दी ही लिमिटेड है उनका यूज़ कम करें और बहुत इंपॉर्टेंट उन्हें कंजर्व करें, यानी उन्हें बचाएँ। हमें पब्लिक ट्रांसपोर्ट यूज़ करना है चाहिए, इंडिविजुअल व्हीकल से, यानी बस यूज़ करनी चाहिए। सबके पास अपनी अपनी कार और सब चलाने लगेंगे तो पेट्रोल ख़त्म हो जाएगा इस दुनिया से, इसलिए हमें क्या करना चाहिए, पब्लिक ट्रांसपोर्ट एक व्हीकल जो इतने सारे लोगों को कैरी कर सकती है हमें वही यूज़ करनी चाहिए, यानी पब्लिक ट्रांसपोर्ट बस वगैरह यूज़ करनी चाहिए सबको।
हमें बिजली बंद कर देनी चाहिए जब हमारे यूज़ में ना हो और जिससे हमारी बहुत, अगर सब ऐसा करेंगे ना तो इलेक्ट्रिसिटी बहुत ह्यूज अमाउंट में बचेगी। यूजिंग और हमें पावर सेविंग डिवाइस अपने घर में यूज़ करना चाहिए जिससे जो है एनर्जी बचेगी और हम क्या कर सकते हैं, one should use conventional source of energy और कन्वेंशनल सोर्स एनर्जी का यूज़ कर सकते हैं। अब हमने ये वाला कर लिया, अब हम ये वाला देखते हैं। Suggest any two ways to improve uses solar of solar energy. आपको दो वेज बताने हैं जिससे सोलर एनर्जी हम का यूज़ कर सकते हैं, इम्प्रूव कर सकते हैं। तो ये दो वेज हो जाएँगे, ये इम्प्रूव होगी हम कॉस्ट ऑफ सोलर पैनल यानी सोलर पैनल का कॉस्ट कम हो जाएगा, रिड्यूस कर सकते हैं। और एफिशिएंट सोलर पैनल मॉडल हम आ, की जगह एक अनदर मॉडल यूज़ कर सकते हैं सोलर एनर्जी का। और अवेयरनेस हमें राइज बढ़ानी होगी, रिन्यूएबल एनर्जी इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में हमें सभी को बताना होगा। पीपल और पीपल मतलब लोगों को इस बारे में पता होना चाहिए। ईजी इंस्टॉलेशन प्रोसेस यानी इंस्टॉलेशन प्रोसेस होती है वो सोलर पैनल के लिए ईजी होती है और जो लोग हैं वो ईजिली इंस्टॉल कर सकते हैं अपने हाउस में, अपने घरों में। अगर कोई भी सोलर पैनल ख़रीद रहा है तो उसे high concentrated photovoltaic C P V cell से उसे बाय करना चाहिए। और installing solar panel in shaded area यानी ऐसे एरिया जहाँ पे धूप ही नहीं आती वहाँ पे अवॉइड करना है, वहाँ पे नहीं करना। It will act as a barrier in production of solar energy यानी एक बैरियर की तरह एक्ट करता है। और कोई अदर रिलेवेंट पॉइंट भी आप लिख सकते हैं। फिर है in what ways government can increase employment in rural sector. तो ऐसे कौन से तरीके हैं जो गवर्नमेंट इंट्रोड्यूस कर सकती है, इंक्रीज़ कर सकती है एम्प्लॉयमेंट रूरल सेक्टर में। तो गवर्नमेंट इंक्रीज़ कर सकती है रूरल सेक्टर में बहुत सारे मेथड, जैसे वो मेगा प्रोजेक्ट, बहुत बड़े बड़े प्रोजेक्ट यूज़ कर सकती है जिससे जो गाँव के इलाके वहाँ पे वहाँ पे क्या मिल जाए, वहाँ पे एम्प्लॉयमेंट हो जाए। नए नए डैम्स कर कंस्ट्रक्ट करा सकती है जिससे एग्रीकल्चर लैंड यानी जो लोग खेती करते हैं वहाँ पानी आसानी से मिल जाए। और टर्शरी फैसिलिटीज़ यानी जहाँ पे अच्छी अच्छी नौकरीज होती हैं टीचर की, जिन्हें यहाँ पे ऑर्गेनाइज सेक्टर होते हैं, टर्शरी फैसिलिटीज़ है वो रूरल एरियाज़ में बढ़ा सकती है और प्रमोट कर सकती है लोकल इंडस्ट्रीज़ को, सेमी रूरल एरियाज़ को। It is also possible to set up industries that process vegetable and agriculture products like यानी वो और इंडस्ट्रीज़ भी आ, मतलब लगा लगवा सकती है जो कि वेजिटेबल और एग्रीकल्चर प्रोड्यूस होते हैं जो कि उसे अच्छा बना सके। और टूरिज़्म को, क्राफ्ट इंडस्ट्रीज़ को, आईटी सर्विस को भी प्रमोट कर सकती है। और कोई और अदर रिलेवेंट पॉइंट आपको आता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो और याद करने के लिए तरीके भी हो जाएंगे। तो यहाँ पे हमने कर लिया। अब हम अपना सेक्शन सी जो है वो अपनी नेक्स्ट Video में करेंगे, जिससे Video लॉन्ग ना हो और आपके सर में दर्द ना हो जाए। तो because SST पढ़ने से ज़्यादातर सर में दर्द ही हो जाता है और नींद आने लगती है। तो चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। नेक्स्ट पार्ट हम अपनी नेक्स्ट Video में देखेंगे। Thanks for watching, bye bye guys.